कार फ्रेंट सभी का स्वागत थे फिर से एक छोटी से मिनी मिनी कुकिंग ब्लॉग में आज पनी को मैंने दस मिन में ट्राइ किया कैसे कि आपको पताऊंगी और रेसिपी बहुत ग्रीच छे और बिल्कुल मुह में घुलने वाली रेसिपी जो आप आप रहते हैं पाशा करत इसमें कुछ नहीं चाहिए मसाला बगड़ा इतना ज्यादा कुछ ताम जाम की दर्वें दस मिन पर वालने वाली रेसिपी है अब देख लीजिए मंगच को दो गांटे पहले भी को के राखने अगर नेगी नहीं भी को के राखने कोई प्रोब्ल में गडम पनी में देखे बंधामीं दर्ग दीजिए मंगच ठिक ठाक सब उसमें सेथ हो जाएं अब देकि जितने भी खड़े मसाला ते उस ही तेल में जिसमें मैंने पनी फ्राय किया उसी तेल में खड़े मसाले ने खड़े देवे और साद में दो तेच पत्य आप चाहिए तो साही जिरग इसमें यूज कर सकते हम लोग जो नॉर्मली जीरा बागरे खाते हैं वो मत दीजिएगा वो अच्छा नहीं लगता है और जितना में पेस्टा मगा जो और अद रखका वो पेस्ट मैंने अब देखके अच्छी तरह से तुरह फ्राइ कर लूँगी उसके साथ करम मसाले चीन शूगर अधिकी बात है नमक और शूगर देखे और थोड़ी शीकाली मिस देखे अची जासे मसाला को फ्राइ कर लूँगी तेल चुट जाए इस ताइमे में किस मिस देदूँगी बस मेरा जैसे रेडी हो चुका है तुरह मसाला का देदूगी इसमें पानी और बॉयल आधे तक पनीर दे दूँगे बस मेरा ग्रेवी भी डेडी हो चुका है पनीर भी एकदम सॉफ्ट बन जाएगी थोड़ी दर ढखके पका सकते हैं लेकिन कोई जरूरत नहीं है ऐसे भी अब रख सकता है पनीर एकदम सॉफ्ट हो जाती है और ग्रेवी बहुत मिठास सा थोड़ा सा जो काली मिठ से उसका थोड़ा सा तीखा पन बहुत अच्छा लगता है जरूर ट्राय किजिएगा टिफिन बॉक्स में भी रख सकते हैं लांच में तो कैसे लागा रेसिपिस जरूर कॉमेंट सेक्शन में बताईएगा